Postal Life Insurance यानी PLI जिसमें एक प्लान होता है Whole Life Insurance जिसको सुर्ख सा प्लान बोलता है तो इस वीडियो में आपको इस प्लान से समधित क्या नियम है क्या सरते हैं और कितना रिटन आपको मिलता है उसके बारे में तमाम जानकरी दी जाएगी नमस्कार आप देख रहे हैं Postal दोस्त आगे बटने से पहले हम PLI के बारे में सामने जानकरी प्राप्त कर लेते हैं PLI जिसको हिंदी में डाग जिवन बीमा बोलता है जो कि सबसे पूरणा बीमा है यह सरकारी क्रमचारियों के साथ मैं संगटी छेत्र के सभी क्रमचारियों के लिए अभी उपलब्ध है इसके अलावा एक और इसकी पोस्ट ओपिस द्वारा चलाई जाती है जिसको RPLI कहता है जो कि केवल ग्रामिंट छेत्र के लोगों के लिए है PLI और RPLI से समधे सारे वीडियो आपको अमारे चैनल पर मिल जाएंगे और लिंक आपको डिस्किप्शन के अंदर मिल जाएगा PLI के एक खास बात है कि यहाँ पर आपको दूसरी कंपनियों की तुलना में लो प्रीमियम देना होता है और दूसरी कंपनियों से बहुत ज़्यादा बोनस यहाँ पर मिलता है आप हमें Facebook, Twitter और Instagram पर फॉलो कर सकते हैं PLI के अंदर सबसे पहला प्लान होता है Hall Life Insurance जिसके बारे में इस वीडियो में बात की जाएगी उसके बाद में Endowment Assurance संतोस जो की सबसे ज़्यादा बिखने वाला बीमा है और Convertible Hall Life Insurance जिसको शुईदा बोलता है इसके अलावा Anticipated Endowment Assurance जिसको सूमंगल बोलता है इसके अलावा एक यूगल सुरुक्षा प्लान होता है Joint Life Assurance और बच्चों के लिए Children Policy बाल जिवन बीमा Postopie से जुड़ी सभी परकार की जानकारी के लिए Postal दोस्ट चैनल को सबस्क्राइब करें Whole Life Assurance जिसको सुरुक्षा बोलता है यह एक ऐसा प्लान है जिसके अंदर आपकी आयू 80 वर्स होने तक आपको बीमा सुरुक्षा मिलती है जबकि प्रीमियम आपको अधिकतम 60 साल तक ही जमा करवाना होता है यहाँ पर आप प्रीमियम जमा कराने की आयू 55 साल, अठाउन साल और 60 साल ले सकता है 80 वर्स से पहले यदि कभी भी आपकी मर्ति हो जाती है तो आपको बीमित रासी यानि की सममेश्योर और उसके उपर जितना भी बोनस एक्यूर होता है वह आपके नॉमिनी को मिल जाता है अधरवाइज 80 वर्स की आयू होने पर आपकी पॉलिसी मैचूर मानी जाती है और बीमारासी और बोनस आपको मिल जाता है अब इसके लिए क्या-क्या सरते हैं मिनिमम एज यहाँ पे 19 येर्स हैं और मैक्जिमम एज 55 साल है मिनिमम और मैक्जिमम सम मैचूर दूसरी PLI की तरह 20,000 और 50,000,000 अधिक्तम है चार साल के बाद में इस पॉलिसी पर आप लॉन भी ले सकते हैं साथी तीन साल के बाद में आप इस पॉलिसी को सरंडर भी करवा सकते हैं यहाँ पर पॉलिसी प्लान सिंगल रहता है आप दो जनों के जॉइंट में यह प्लान नहीं ले सकते हैं इस पॉलिसी के अंदर आपको सबसे ज़्यादा बोनस रैट मिलती है जो की 8,500 है यह बोनस आपके 1,000,000 की पॉलिसी पर हर वर्स आपकी पॉलिसी के अंदर जमा होता है इसके अलवा आप P.A.L.I. की किसी भी पॉलिसी का प्रीमियम केस में या और लाइन जमा कर सकते हैं इस पॉलिसी की मैचृरिट एज 80 साल है आप इस पॉलिसी को कभी भी कनवर्ट भी करवा सकते हैं यानि कि यह दिए है आपने होल लाइ पेसेन स्वास लिया है तो आप आपकी IU 69 साल होने तक कभी भी इस policy को EA के अंदर convert करवा सकते हैं चब इस policy को आप लेते हैं तो आपको nomination की सुईदा मिलती है उस nomination को आप कभी भी change करवा सकते हैं यदि आप समय पर premium जमा नहीं करवाते हैं तो आपकी policy lapse हो जाती है और उसको आप वापस revival करवा सकते हैं कैसे आपकी policy lapse होती है और कैसे आप उसको revival करवाएंगे इसका वीडियो हमारे चैनल पर पहले से हैं PLI को कौन-कौन ले सकता है तो PLI के सभी plan के लिए समस्त राज्य सरकार और कैंतर सरकार के करमचारी eligible है इसके अलावा संगटी छेतर में कारिय करने वाले करमचारी या उन कंपनियों के करमचारी जो की NAC या BAC में listed है इसके अलावा डॉक्टर वकीत जैसे पैसेवर व्यक्ति भी अब PLI करवा सकते है PLI की कुछ अन्य महत्रपून जानकारिया यदि आप PLI का premium समाई पर जमा नहीं करवाते हैं तो 100 रुपय पर 1 रुपय पर बंद के इसाब से आपको default फिस देनी होती है यदि आप 6 महिने से ज़्यादा advance के अंदर premium deposit करते हैं तो आपको rebate भी मिल जाएगा इसके अलवा PLI और RPLI premium जो भी आप जमा करवाते हैं उसके छूट आपको income tax के अंदर ATC में मिल जाती है यहाँ पर आपको passbook भी मिलेगी और policy bond भी मिलेगा PLI के premium को आप भारत के किसी भी post office के अंदर जमा करवा सकते हैं उसका कोई अलग से charge नहीं है premium की frequency आप अपने हिसाब से monthly, quarterly, half yearly और yearly ले सकते हैं आप monthly लेने के बाद में एक साथ भी पैसा जमा करवा सकते हैं जिसमें आपको rebate मिल जाएगा अब बात करते हैं यदि आप PLI लेना चाता हैं तो किस परकार से आप premium को calculate करेंगे तो premium calculate करने का सबसे बड़िया माध्यम है post info app जो की भारतिय डाग विपाग की official app है उसको आपको अपने mobile में download करना होगा इस app के अंदर आपको एक option विलेगा insurance portal वहाँ पे आपको click करना है premium calculator पर यहाँ पर नीचे आपको PLI और RPLA दो tap मिलती है PLI का premium calculate करने के लिए PLI tab के ओपर click करेंगे उसके बाद मैं some assured और आपकी age आपको लिखनी है उसके बाद मैं click करना है get caught पे तो इस परकार की एक table आपके सामने खुल जाएगी इस table के अंदर आपको सभी परकार के PLAN आपको दिखा ही देंगे तो whole life insurance के PLAN के लिए यदि आपकी age 17 साल है और यदि आप एक लाग का insurance लेते हैं तो आपको यदि आप 85 साल के I.U. तक premium term लेते हैं तो आपको 204 रुपे पर मंत के हिसाब से आपको जमा करवाना होगा जिसमें 200 रुपे प्रीमियम है रिबेट आपको 5 रुपे की मिलती है और tax जो है 4.5% के हिसाब से पहले साल लगेगा और उसके बाद में 72% के हिसाब से tax आपको देना होगा और इसी परकार से यदि आप 60 साल की आयू तक premium paying term लेते हैं तो उस condition में आपको 183 रुपे आपको premium हर माईने जमा करवाना होगा यदि bonus की rate हम 7600 माने तो आपको 3,50,800 के तक्रीबन maturity amount मिल जाएगा वीडियो के बारे में आप हमें सुजाव जरूर दें जिसे की हम आने वाले वीडियो में उसका समाधान कर सकें अब PLA को कैसे ले सकते हैं कौन-कौन से दस्तावेजो की आवश्कता होती है आप किसी भी post office में संपर करके PLA का आवधन कर सकते हैं यदि आप online आवधन करना चाहते हैं तो PLA.IndiaPost.gov.in पर जाकर आप कर सकते हैं वहाँ से आप agent को भी सर्च करके PLA ले सकते हैं PLA के लिए आपको एक passport size photograph के आवशकता होगी इसके साथ ही आपको letter of birth का proof देना होगा जो की pen card हो सकता है, license हो सकता है, mark sheet हो सकती है इसके अलावा आपको एक address proof देना होगा जब आप proposal forum के साथ में premium जमा करवा देंगे तो 15-30 दिन में आपकी policy बन जाएगी और आपको passbook आपके गरपर deliver कर दी जाएगी चैनल को subscribe जरूर करें वीडियो को like करें और अपने दोस्तों के साथ share करें थैंक्स पर वाचिंग, नमस्कार